अम्रापुर के इस पवित्र धाम पर शामी टेवुराम जी महराज के दर्शन करने का सोभाग्य मिला शामी सर्वानंजी महराज के दर्शन करने का मौका मिला और शाय सतनाम साक्षी आयो लाल धूले लाल चेत्र मिला एक सो दो कि आप सब को लख लख बदाएं हम सब के बीच में आचार पीटा दिश्ट भगत प्रकाजी महराज का आशिरवाद मिला और सभी संत जो अलग अलग इस्तानों पर सेवा का काम कर रहें पुर्णाद का काम कर रहें उन सभी संतों को भी मैं प्रणाम करता हूं यहां पदारे सभी श्रधालू जो देश के अलग अलग राज्यों से आये हैं देश के बाहर भी जो पुर्शास से साक्षि नाम तेवराम जी महराज की विचारों उनकी जीवन में दिये गए ज्यान के माध्यम से उस देश में भी सनातम धर्म की रक्षा करने का काम कर रहे हैं संत्साई तेवराम जी महराज ने जो अभी पाकिस्तान का हिस्सा है उस शित्र के अंदर समाज के अंदर काम किया अपने ग्यान से अपनी तपश्या से अपनी उज्जा से एक सनातम धर्म की ऐसी संस्कृति संस्कार दिये जो सेवा का संस्कार सबका कल्यान का संस्कार और शामीर तेवराम जी महराज के उनी विचारों को लेकर भारत के अंदर शामी सर्वानंजी महराज ने अलग-अलग राज्यों के अंदर जन सेवा परोबकार सेवा जन कल्यान के लिए इन आमरापुर आश्रम की स्तापना की और मुझे कुशी है कि उनकी दी गई आध्यात में धर्म संस्कति विचार आज देश के अंदर अलग-अलग राज्यों के अंदर सेवा और कुण्यात का काम कर रहे हैं जिए करुना का भाव होनाची सत्य का भाव होनाची और मानव सेवा ही सबसे बड़ी सेवा है इस पुन्य पुनार्थ को आज सिंधी समाज का वेक्ति जहां भी रहता है वहां इसी तरीके से पुन्य पुनार्थ का काम करता है जब भारत का विभाजन हुआ उस त्रासदी को उस पीडा को उस दर्द को उस कश्टों को सबसे ज्यादा सहा तो सिंधी समाज में सहा किस तरीके से आधी रात को अपना सब कुछ छोड़कर भारत आए और भारत में आकर अपने पुर्शार से अपने कठिन परिश्रम से और आध्यात्मिक और धर्म की सेवा के कारण आज देश के अंदर सिंधी समाज एक ऐसा समाज है जो हर जगह पुन्यात का काम करता है मेरा सिंधी समाज से बड़ा नस्दीक का लगाओ है हर भूके को भोजन कराना हर प्यासे को प्याव लगाकर उसकी प्यास बुजाना अन बंडार के रूप में सेवा करना चिकिस्षा के रूप में सेवा करना और उस समय उन्होंने देखा था किस तरीके से विभाजन के समय जो दूर दराज के लोग आते थे तो उनकी ठेरने की स्तान निवा करता था और उन्होंने सबसे पहले धरमशाला आश्रम बनाने का काम किया तो सिंधी समाज ने काम किया एक ऐसा पुर्शास समाज जो अपना सब कुछ छोड़ कर आया लेकि अपनी पुर्शास से अपनी मेनस से अपनी लगन से लेकिन आध्याद्मिक धरम के कारण उन्होंने भारत में नहीं दुनिया के हर देश के अंदर अपना इस्तान बनाया आज हमें गर्व है कि सिंधी समाज ने भारत ने व्यापार उद्ध्योग और मैलाओं को कामकाजी मैला बनाना सिंधी समाज ऐसा समाज है जो कभी भीक मांगते हुए आपको दुनिया और देश के अंदर नी दिखे वह अची कड़ी मेनत के कारण जब दूर दराज के गाओं के अंदर लोगों को खाने का सामान ने मिलता था तो उस जंगलों के अंदर साइकिल से पेदल चलकर उस उभोगता को सस्ती और अच्छा सामान मिले उसका काम भी सिंधी समाज ने किया घर में मैलाओं ने जो हम आज के रहें कि लगू कुटी उद्ध्योग होने अची है उन लगू कुटी उद्ध्योग को काम का सबसे पहले शुरुवात किये तो सिंधी समाज की मैलाओं ने कि में एक माराज जी में एक लंबा प्रोचन दे सकता हूं जितना सिंधी समाज को मैं जानता हूं जितना मैंने नजदीक से देखा है उनके जीवन को देखा है उनके त्याप को देखा है तपश्या को देखा है समर्पन को देखा है निट्टा को देखा है ऐसा समाज सबी समाजों के लिए प्रेड़ना है मुझे अभी शामी जी मिले थे हरिद्वार के अंदर और हरिद्वार के अंदर उन्हों ने कहा कि सबसे बड़िया घाट बनाया तो सर्वानंग जी महाराज का बनाया शामी भगत प्रकाज मुहाबी सेवा इसथां यह अम्रा पुर्ण का जेपुर का इस्तान जहां किसी को भोजन निender का अम्रापुर के इस्तान पहाजाए दो टाइम की भोजन जाता है हम भी कई वार ठेड़ें यहाँ पर यहांपर हमें सबसे सबसें थेरने का इस्तान अगर सबसे नजदी और जेपूर के फिर्दे के इस्तर पर था तो यह अम्रापूर का इस्तान हुआ कि समय बदल गया आज आपके यहां वीज माया हूं कभी ठेड़ता था कि यहां का बोजन करता था लंगर चटता था उस लंगर में भी समर्पन होता था सेवा का भाव होता था और इसी लिए रहर हम को कि इसी तरीके से भगवान ने आशिवाद दिया जे जूले ने आशिवाद दिया एक उसकी किरपा तो साम पर बनिए और सी तरीके सी किर्पाप बनी रहेhaus strategies अंडर कि धी कि जहां भी सिंदी समाज के लोग रहते हैं इसी पुर्शा से इसी मेनस से समर्पन से, इसी सेवा से इसी तकाफे औरते और समर्पन से शिंदी समाज व ऋ संपूर्ण समाज का कल्यान करे यही मैं शामी टेवी राम जी का यही जीवन था यही उन्हों ने जीवन का दर्शन दिया था इस दर्शन को लेकर हमें जाना है और आप सब को आज के चेत्रमास मेले की लख लख बदायां आज मैं देख रहा हूं इस होल के अंदर हैं कमरे में बाहर में हैं शुराय पर हैं कोई इस्तान नहीं है जहां पर लोग नहीं बैठे हैं आपकी किर्पा इसी तरीके से बना रहे गुरूओं का संतों का इसी तरीके से आश्रिवाद मिलता रहे और भारतिये धर्म संस्कति कि संसकार जो कही बार आक्रमनकों ने यहां पर समाप्ट करने का प्रियास किया लेकिन भारत की धर्म और संस्कति को कोई समाप्ट नहीं कर सकते उन्होंने जमीन, जायदाद, मकान छोड़ना सब कुछ कर लिया लेकिन अपने धर्म के सनातन से सभी समझोता नहीं किया इसी तरीके से इस भारत को मागे ले जाते जाएं भारत की धर्म, संस्कति, आध्यात्मिक, सर्ष्णता, सब को साथ लेकर चलना यह हमारा कुटमकम की भावना, सारा विश हमारा परिवार है, इस संस्कति और संसकार को आपके नित्त में आगे बढ़ाते रहें, आप सभी को लख-लख बदाईयां.